हेलो मित्रों, इस कहानी का नाम है शिष्य भी बच्चे ही होते हैं। दिवाकर अपने किराने की दुकान पर उस शराबी के खरीदे सामान के दाम को अपने कैलकुलेटर पर जोड़ ही रहा था कि उसने लड़खड़ाते ज़ुबान से बोला, नौ सौ चालीस रुपये। दिवाकर को आश्चर्य हुआ। वो आधे होश में था और उसके लिए हुए छोटे मोटे सामान की संख्या लगभग पंद्रह थी। उसके लिस्ट के हर सामान के आगे दिवाकर ने खुद से दाम ज़रूर लिख रखे थे, जिससे दिवाकर को कैलकुलेटर से जोड़ने में आसानी हो। पर सिर्फ़ दो मिनट देखकर एक शराबी दिवाकर को हँसी आ गई। दिवाकर ने एक बार फिर से दाम जोड़कर देखा तो 940 ही निकला। इस आश्चर्य से निकलता कि एक लगभग सत्ताईस साल की बेहद आधुनिक लड़की उस फटे शराबी को गौर से देख रही थी। इस बात में भी आश्चर्य ही लगा कि उसमें ऐसे दिखने वाली कौन सी बात है। वो शराबी बिना उसकी तरफ़ देखे बढ़ने ही वाला था कि उसने कहा, आप मैथ्स वाले विवान सर हैं ना? तो विवान ने पूछा हाँ मगर तुम कौन हो? लड़की ने झुककर उस शराबी के पैर छू लिए। मैं रागनी हूँ सर, यही पास के झुग्गी में रहते थे और आपके ट्यूशन पढ़ा करती थी। आपने मेरी ज़िंदगी बदल दी, पर आपने खुद का क्या हाल बना रखा है? कितने दुबले हो गए हैं आप, पहचान में ही नहीं आ रहे हैं। वो अब उससे नज़रें चुरा रहा था और हाथों में लिए शराब की बोतल भी बिना कुछ बोले जाने लगा। लड़की ने हाथ पकड़ लिया। मैम कुछ नहीं कहती? आशु कहाँ है? उस शराबी की आँखों में आँसू उतर आए। वो दोनों नहीं रहे। अपनी आँखों के सामने दम तोड़ते देखा है उन्हें। उस एक्सीडेंट का मंजर मेरी आँखों से जाता ही नहीं। नशे से लाल हुई इन आँखों में मुझे एक पिता और एक पति का दर्द बहता नज़र आया। लड़की ने उसे वही मेरे दुकान के आगे रखे बेंच पर बिठा लिया। आपको इस हाल में देखकर क्या वह खुश होंगे, सर? जानती हूँ, उनकी जगह कोई नहीं ले सकता। पर क्या एक गुरु के लिए उनके शिष्य बच्चों से कम होते हैं? क्या मैं आपकी बेटी जैसी नहीं? उस शराबी ने लड़की का हाथ झटक दिया। नहीं, इस दुनिया में अब मेरा कोई अपना नहीं है। और शराब के बोतल का ढक्कन खोलने लगा। इससे पहले कि दिवाकर उसे अपनी दुकान के सामने पीने से रोकता तो रागनी ने कहा, जा रहे हूँ सर, पर बहुत रो रहे होंगे वो दोनों आपको देखकर। वे सिर्फ़ उस दिन नहीं, बल्कि रोज आपको इस हाल में देखकर मरते होंगे। काश कि आप पहले की तरह मुझ जैसे बच्चों की ज़िंदगी में खुशियाँ लाते तो आपको उन बच्चों में आपका आशु और उनकी सफलताओं में आपकी पत्नी दिखती।
लड़की मुश्किल से कुछ ही कदम गई थी कि उन्होंने कहा, रागनी, तुमने ठीक कहा। एक गुरु के लिए उनके शिष्य भी बच्चे ही होते हैं। तुम बेटी जैसी नहीं, बेटी ही हो। वो लड़की मुस्कुराते हुए वापस आ रही थी और वो अपने हाथों में लिए शराब को वहीं ज़मीन पर उड़ेल रहा था। दिवाकर ने रोका नहीं, बह जाने दिया उस बुराई को और खुद के आँसू को भी। तो मित्रों, बहुत ही बढ़िया स्टोरी लगी मुझे पर्सनली बताऊँ तो। वैसे आपको भी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मित्रों लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.